आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। राष्ट्र की प्रगति के लिए नागरिकों का स्वस्थ होना जरूरी, कहा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी के व्यक्तित्व पर केंद्रित प्रदर्शनी का भोपाल में राज्यपाल ने किया शुभारंभ। स्वच्छता के क्षेत्र में नंबर वन बना रहे मध्यप्रदेश, कहा मुख्यमंत्री ने। और प्रदेश में भी हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है ईद का त्यौहार, राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने दी बधाइयाँ। और अब समाचार विस्तार से। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि राष्ट्र की समग्र प्रगति के लिए स्वास्थ्य ही सबसे आवश्यक तत्व है। उन्होंने कहा कि एक स्वस्थ नागरिक ही बेहतर ढंग से राष्ट्र विकास में योगदान दे सकता है। श्री सिंह कल राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान अकादमी के तिरसठवें स्थापना दिवस पर आयोजित कार्यक्रम को वर्चुअल माध्यम से संबोधित कर रहे थे। श्री सिंह ने स्वस्थ भारत मजबूत भारत की परिकल्पना का भी उल्लेख किया। उन्होंने कहा कि अकेलापन शारीरिक, मानसिक और मनोवैज्ञानिक समस्याओं की मूल जड़ है और आध्यात्मिक स्वास्थ्य व्यक्ति को समाज के सुख दुख से जुड़ने में समर्थ बनाता है। राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी ने कार्यकुशलता, संगठन क्षमता और संवेदनशीलता को नई ऊंचाइयाँ दी हैं और लोकतांत्रिक मूल्यों को मजबूत किया है। उनके कार्यकाल में विदेशी मामलों, प्रतिरक्षा, आंतरिक सुरक्षा, अर्थव्यवस्था सहित हर क्षेत्र में जो परिणाम आए हैं वह अभूतपूर्व हैं। उन्होंने कहा कि संघीय ढांचे को मजबूत कर लोकतंत्र की आत्मा को उन्होंने शक्तिशाली बनाया है। राज्यपाल श्री पटेल कल भोपाल के रविन्द्र भवन में सुभद्रा आर्ट गैलरी द्वारा आयोजित प्रधानमंत्री पर केंद्रित कलाकृतियों की प्रदर्शनी के शुभारंभ कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। प्रदर्शनी में संपूर्ण देश से 50 से अधिक कलाकारों द्वारा निर्मित 200 से अधिक कलाकृतियाँ शामिल की गई हैं। इस अवसर पर सांसद साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने कहा कि प्रधानमंत्री श्री मोदी के विशाल व्यक्तित्व और महान कृतित्व को प्रदर्शनी के रूप में संजोकर प्रस्तुत करना एक सराहनीय और अनुकरणीय प्रयास है। उल्लेखनीय है कि प्रधानमंत्री के व्यक्तित्व पर आधारित ये प्रदर्शनी इससे पूर्व भुवनेश्वर, नागपुर और गुवाहाटी में भी लगाई जा चुकी है। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी 24 अप्रैल को प्रदेश के रीवा शहर में आ रहे हैं, जहाँ वे राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस पर आयोजित कार्यक्रम में शामिल होंगे। वे इस अवसर पर अनेक जन कल्याणकारी योजनाओं का भी शुभारंभ करेंगे। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने कहा है कि बदलते वैश्विक परिदृश्य में मोटा अनाज को वैकल्पिक अनाज के रूप में बढ़ावा दिया जाना चाहिए। श्री अन्न के नाम से चर्चित मोटा अनाज के बारे में उन्होंने कहा कि यह अनेक बीमारियों से बचाता है। वे कल जोधपुर में आयोजित दो दिन के श्री अन्न महोत्सव के समापन अवसर पर बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि मोटा अनाज को उद्योग के रूप में बढ़ावा दिया जाना चाहिए और इसके सह उत्पादों को बड़े पैमाने पर उत्पादित किया जाना चाहिए। इस अवसर पर खाद्य प्रसंस्करण और जल शक्ति राज्य मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने कहा कि मोटा अनाज की पैदावार से पानी की भी बचत होती है और इसमें कई पोषक तत्व शामिल हुआ करते हैं। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कृषि और किसान कल्याण मंत्री किसान कल्याण राज्य मंत्री कैलाश चौधरी ने कहा कि देश में मोटा अनाज की सबसे अधिक पैदावार राजस्थान में होती है और ये पर्यावरण अनुकूल भी है। साथ ही इससे कार्बन उत्सर्जन में भी कमी आती है। अब समाचारों में वक्त हो चला है एक छोटे से अंतराल का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा AIR न्यूज़ ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं।
प्रादेशिक समाचारों में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि देश में स्वच्छता सर्वेक्षण फिर से प्रारंभ होगा। प्रदेश स्वच्छता में नंबर वन पर ही बना रहना चाहिए। उन्होंने कहा कि प्रदेश ने स्वच्छता के क्षेत्र में नया रिकॉर्ड बनाया है। ऐसा ही कीर्तिमान फिर से कायम रखा जाए और स्वच्छता सर्वेक्षण की तैयारी पूरी कर ली जाए। मुख्यमंत्री श्री चौहान कल मंत्रालय में स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 की तैयारियों के संबंध में समस्त कमिश्नर और कलेक्टर्स को वर्चुअली संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा कि स्वच्छता प्रदेश के लिए अति आवश्यक है, इसीलिए कमिश्नर, कलेक्टर और सभी अधिकारियों को जनता को साथ लेकर शहरों की रैंकिंग सुधारने में अपनी कोशिशों को जुटाना चाहिए, ताकि लोगों में स्वच्छता के लिए प्रतिस्पर्धा की भावना पैदा हो और वे अपने शहर को सर्वश्रेष्ठ बनाने के लिए अपनी श्रेष्ठ कोशिशें करें। उन्होंने कहा कि शहरों को ओडीएफ बनाने के भी प्रयास हों। नगरीय निकायों को कचरा मुक्त कर स्टार रेटिंग दिलाने की भी कोशिश की जाए। साथ ही स्थानीय जनप्रतिनिधि और युवाओं को भी स्वच्छता के कार्य से जोड़ा जाए। उल्लेखनीय है कि प्रदेश में 23 अप्रैल से स्वच्छता पखवाड़ा मनाया जाएगा। और अब सुनिए आकाशवाणी के लोकप्रिय कार्यक्रम प्रधानमंत्री की मन की बात पर आधारित विशेष श्रृंखला। आज की कड़ी का विषय है सेवा भाव अपनाने की अपील। आकाशवाणी पर यह सिलसिला इस महीने यानी अप्रैल में सौवीं कड़ी तक जारी रहेगा। इसी विशेष मौके पर मन की बात कार्यक्रम से प्रधानमंत्री के चुनिंदा संबोधनों को फिर से प्रस्तुत किया जा रहा है। इस विशेष कार्यक्रम की आज की कड़ी में पेश है प्रधानमंत्री के मन की बात पर यह विचार।
हम सब जानते हैं कि बीमारी में हमारे लिए अपनी, अपने परिवार की देखभाल करना मानसिक तौर पर कितना मुश्किल होता है। लेकिन हमारे अस्पतालों के नर्सिंग स्टाफ को तो यही काम लगातार कितने ही मरीजों के लिए एक साथ करना होता है। ये सेवा भाव हमारे समाज की बहुत बड़ी ताकत है।
केंद्र सरकार ने मुंबई उच्च न्यायालय में अपने एक हलफनामे में कहा है कि गलत और भ्रामक जानकारी से चुनावी लोकतंत्र पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। सूचना प्रौद्योगिकी नियम 2021 में हाल ही में किए गए संशोधनों को चुनौती देने वाली याचिका पर कल सरकार द्वारा इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के माध्यम से दायर हलफनामे में कहा गया कि गलत सूचना से जनता का विश्वास लोकतांत्रिक संस्थाओं पर कमजोर होता है और इससे चुनी हुई सरकार की मंशा पर संदेह उत्पन्न होता है।
सूचना प्रौद्योगिकी नियम के संशोधन के अनुसार केंद्र सरकार की किसी भी गतिविधि से संबंधित झूठी या फर्जी ऑनलाइन खबरों की पहचान और उसे निरस्त करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय तथ्य जाँच समिति अधिसूचित कर सकती है। हलफनामे में कहा गया है कि भारत में सोशल मीडिया पोर्टल्स पर दी जाने वाली अधिकांश खबरें आम उपयोगकर्ताओं द्वारा तैयार की जा रही हैं, जिनके पास सूचना सत्यापित करने के स्रोत नहीं हैं। प्रदेश में भी आज ईद का त्यौहार परंपरागत हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। इस अवसर पर मुस्लिम धर्मावलंबियों ने भोपाल की ताजुल मसाजिद मसाजिद स्थित अन्य शहरों की मस्जिदों में नमाज पढ़कर दुआएँ मांगी और एक दूसरे को बधाइयाँ दी। राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने प्रदेशवासियों को ईद उल फितर की शुभकामनाएँ दी हैं। उन्होंने कहा कि ईद का पर्व अमन, एकता और खुशियों का त्यौहार है। यह आपस में खुशियाँ बांटने का भी उत्सव है। ईद का पर्व भेदभाव को समाप्त कर सभी इंसानों को आपस में जोड़ने, सभी के प्रति दया, करुणा, आत्मीयता, मानवता और इंसानियत का संदेश देता है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ईद उल फितर के पावन पर्व पर प्रदेशवासियों को बधाई और शुभकामनाएँ दी हैं। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा है कि ये पर्व भाईचारे, प्रेम, शांति, सौहार्द, त्याग और करुणा की भावना को बढ़ाता है। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने नागरिकों से ईद उल फितर का त्यौहार आपसी भाईचारे और सद्भाव के साथ मनाने की अपील की। और अब इस बुलेटिन के कुछ समाचार संक्षेप में। पन्ना जिले में मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना अंतर्गत निर्धारित अंतिम तिथि के 10 दिवस पूर्व ही एक लाख बयालीस हजार सात सौ संतानवे महिलाओं को लाभान्वित करने की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत कटनी जिले की सभी जनपद पंचायतों के ग्रामों में प्रधानमंत्री के रीवा प्रवास के दौरान चार लाख ग्यारह हजार हितग्राहियों के लिए गृह प्रवेश कार्यक्रम आयोजित किए जाएँगे। शिवपुरी जिले में कलेक्टर रविन्द्र कुमार चौधरी ने कल पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग के विकास कार्यों की समीक्षा की। छिंदवाड़ा जिला कलेक्टर ने कल जिले की विभिन्न शालाओं का औचक निरीक्षण किया। और धार के डिस्ट्रिक्ट कमांडेंट होमगार्ड कार्यालय में कल एग्जीक्यूटिव हेल्थ चेकअप शिविर का आयोजन किया गया। और अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। राष्ट्र की प्रगति के लिए नागरिकों का स्वस्थ होना जरूरी, कहा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के व्यक्तित्व पर केंद्रित प्रदर्शनी का भोपाल में राज्यपाल ने किया शुभारंभ। स्वच्छता के क्षेत्र में नंबर वन बना रहा है मध्यप्रदेश, कहा मुख्यमंत्री ने। और प्रदेश में भी हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है ईद का त्यौहार, राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने दी बधाइयाँ। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही, आज्ञा दीजिए, नमस्कार।